हाय गाइस कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back on my channel Agastya family vlogs. Yes पहले प्रियो डेली व्लॉग्स रखा था बट वो सर्च में नहीं आ रहा था, इसलिए चेंज कर दिया। अभी सुबह के कितने बज रहे हैं? साढ़े चार और पौने पाँच बज रहे हैं एक्चुअली मेरी नींद खुल गई है तो सोचा चलो लग जाते हैं काम पे, जो रोज़मर्रा की लाइफ होती है ना, हर लड़की की, हर लेडीज़ की, वो तो करना ही है। तो यहाँ पे मैं किचन में आ गई हूँ नहा वहा के। सो, जब भी मैं उठती हूँ तो सबसे पहला काम नहाने का कर लेती हूँ बिकॉज़ कितने भी बजे हों क्यों ना। तो अभी सोच रही हूँ थोड़ा बहुत इधर उधर टहलती हूँ तो ये जब दरवाज़ा खोल देती हूँ ना तो काफ़ी लंबा स्पेस मिल जाता है बाहर से लेके अंदर तक का। तो हो गई मेरी वॉकिंग जो थोड़ी बहुत करनी थी। अब चलो पानी पीती हूँ। वैसे तो मैं मॉर्निंग में उठते ही पानी पीती हूँ, थायराइड की गोली खाती हूँ बिकॉज़ मुझे थायराइड प्रॉब्लम है। सो, अभी वॉक करके थक गई हूँ, आप देख सकते हो मेरी शक्ल <laughs> पसीना वसीना आ रहा है। सो, नहा वहा के कुछ भी मैं रेडी नहीं होती हूँ, जस्ट कपड़े डाल लेती हूँ और थोड़ा बहुत जो क्रीम वगैरह लगाना रहता है मॉइस्चराइज़र बस वही लगाती हूँ, दैट्स इट. तो अभी थोड़ा आराम से पानी पी रही हूँ और हमेशा मैं ये ज़रूर टिप दूँगी कि कभी भी आप मॉर्निंग में उठते हो तो बैठ के ही हमेशा थोड़ा टाइम टेक टाइम लेना चाहिए पानी पीने के लिए और एकदम से भड़बड़ा के एक दो ग्लास नहीं पी लेना चाहिए। हमेशा थोड़ा थोड़ा पानी पीजिए, इकट्ठा भी पानी अच्छा नहीं होता है। जैसे कि मैंने अभी एक गिलास पिया है, अब थोड़ी देर बाद मैं एक गिलास और पी लूँगी। ऑलमोस्ट साढ़े तीन से चार लीटर दिन भर में पानी पीना ही चाहिए। सो, अब हम चलते हैं किचन में एंड यहाँ पे मैं पता नहीं क्या चेक कर रही थी बाहर, I don't know, मुझे रिमेंबर नहीं है। तो चलिए अभी मैं किचन में आ गई हूँ और अब मैं थोड़ा सा पनीर बनाया है मैंने, यस, और वो भी मैं लंच के लिए सुबह से ही पनीर बना लिया मैंने। क्या करें यार, जब आपकी आँख सुबह जल्दी खुल जाती है, हालांकि अभी स्कूल नहीं है तब भी आँख वो मेरी खुल ही जाती है। और अच्छा है ना, स्कूल जब जाएगा अगस्त्या, उसका आठ बजे का क्लास है तो ऑब्वियस है मुझे आ, उठना ही पड़ेगा इतने बजे, पाँच बजे उठना ही पड़ेगा, तभी जाके उसका टिफ़िन वगैरह बन पाएगा। ये बर्तन थोड़े रात के रखे हैं जो मैंने लगाए नहीं थे, तो मैंने सोचा चलो चाय चढ़ा देते हैं स्लो उस पर और तब तक फिर पूजा कर लेते हैं। पूजा करने में मुझे मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं बिकॉज़ लड्डू गोपाल जो हैं उनकी, उनको नहलाना धुलाना, उनकी पूजा करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, तो उनको मैं बाद में करती हूँ, सात साढ़े सात आठ बजे करती हूँ। तो अभी सिर्फ मंदिर में जाके मैं दिया जलाती हूँ, प्रसाद लगाती हूँ और अपना गणेश चालीसा पढ़ती हूँ, तो उसमें हार्डली पंद्रह बीस मिनट लगते हैं। तो मैंने सोचा कि लाओ पहले पनीर निकाल लेते हैं। तो ये देखिए घर का पनीर बहुत अच्छा लगता है, बनता है। और ये मैंने पनीर किस तरह से निकाला है, जस्ट नींबू डाल दिया था, फट गया और ये देखिए पानी अलग हो गया। और ये और ये बहुत जल्दी बनता है घर वाला पनीर, टाइम नहीं लगेगा। अभी सुबह जैसे कितना बज रहा है अभी, मेरे ख्याल से साढ़े पाँच बज रहा है मेरे, हाँ घड़ी मैंने देखी नहीं है लेकिन हाँ इतना ही बज रहा होगा।
तो ये क्या कहते हैं, इसको मैं अगर दोपहर में भी बारह एक दो बजे देखूँगी ना, पनीर ऑलरेडी बन जाएगा, बट मुझे दोपहर में नहीं बनाना है, मुझे बनाना है ये शाम को। तो शाम तक और अच्छे से ये सेट हो जाएगा। तो बस इसका एक्स्ट्रा वाला पानी निकाल लिया। और मैं आपको बता दूँ, जो एक्स्ट्रा वाला पानी जो होता है ना पनीर का, वो भी फेंकना नहीं चाहिए। अगर आप पनीर की कड़ी कड़ी कह रही हूँ, करी बना रहे हो रसे वाली, तो अब ये वाटर यूज़ कर सकते हो, because ये जो इसका पानी होता है उसमें भी बहुत प्रोटीन होता है, यूज़ेबल होता है। आटा में भी डाल सकते हो आप, ऐसा कुछ भी रीयूज़ कर सकते हो, इवन दाल में भी डाल सकते हो आप, दाल जब कुक करते हो तो don't throw it, reuse this water. तो मैं देखो कैसे रीयूज़ करूँगी, क्योंकि मैं तो पनीर की शाम को सूखी सब्ज़ी बनाने वाली हूँ मिक्स में, और वैसी ग्रेवी वाली नहीं बनाने वाली हूँ। सो let's see कि मैं कैसे यूज़ करती हूँ इसका। तो ये देखिए मैंने एक कपड़ा ले लिया है, उसमें बांध दिया इसको। मेरे पास मलमल का कपड़ा नहीं था, मलमल का कपड़ा हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैंने एक रुमाल, नया रुमाल है मेरा, मैं इसी में पनीर बनाती हूँ, रखा हुआ है। और इससे कुछ भी मैं मतलब पर्सनली यूज़ नहीं करती हूँ किचन का ये। सो ये देखिए कुछ हैवी चीज़ रखनी थी तो मैंने कढ़ाई भर के रख दी है। अब इसको चार से पाँच घंटे ऐसे ही रहने दो, ये शाम तक बढ़िया सा पनीर बन जाएगा। तो ये देखिए अभी मैंने चाय भी मेरी उबल उबल के हो गई है अच्छी खासी, और मैं चाय भी काफ़ी उबालती हूँ बनाते वक्त। और ऐसे नहीं कि एक बार बस एक उफान आया और चाय छान ली, मैं काफ़ी अच्छी उबालती हूँ। तो यहाँ पे मैं सर पे ये डाली थी, पूजा करके आई थी क्योंकि। तो अभी हो गए हैं आठ बज गए हैं और आठ से साढ़े आठ अगस्त्य के लिए मैं बना रही हूँ शेक, मैंगो मैंगो कह रही हूँ, बनाना शेक। और ये काफ़ी हेल्दी होता है, बच्चों को देना ही चाहिए। कभी बनाना शेक दे दो, कभी बॉर्नविटा दे दो, है ना, कभी अगर स्ट्रॉबेरी शेक वगैरह पीते हैं आपके बच्चे तो दे देना चाहिए, मेरे तो नहीं पीते हैं। बनाना शेक के अलावा वो कुछ नहीं पीता है अगस्त्य। तो इसीलिए मैंने कहा चलो कभी कभार बनाना ऐसे देने से भी हेल्दी होता है। वैसे तो वो खा लेता है, दूध पी लेता है, अलग से बनाना भी ले लेता है, तो मैंने कहा ऐसे भी बना के देना चाहिए, तो थोड़ी आदत पड़ती है हर तरीके का खाना खाने का। तो ये देखिए थोड़ा ही बनाया मैंने, अपने लिए नहीं बनाया because मुझे और मोटा नहीं होना है। तो थोड़ा सा मैंने इसमें इसके ड्राई फ्रूट्स डाल दिए, बर्फ़ बिल्कुल भी नहीं डाली मैंने। तो चलिए इसको दे देते हैं हम, अंदर बैठा है अगस्त्य और इसका टेबल पे रख दिया मैंने। सो बाहर देखिए धूप कितनी भयंकर आ गई है, अभी से नौ बज रहे हैं अभी इस टाइम पे। और ये मैं बेडरूम में हूँ और ये है अगस्त्या।
और ये देखो, अब मैं क्या कर रही हूँ, लंच बना रही हूँ इस टाइम। तो ये मैंने आटा बनाया है और ये आटा पता है किसका, इसमें कद्दूकस किया है मैंने लौकी को, ठीक है। अब देखो मैं इसका क्या बनाती हूँ, पराठे बनाती हूँ या इसको स्टीम करके मुठिया बनाती हूँ, I don't know. But मैंने दाल चावल चढ़ा दिए हैं दोपहर में, आज मैं दाल चावल बना रही हूँ। और मैं हमेशा अलग-अलग करके बनाती हूँ, कभी सब्ज़ी रोटी बना ली दोपहर में, कभी दाल चावल बना लिया, एक जैसा खाना नहीं बनाती कभी भी। कभी रात में हैवी बना लिया लाइक दाल चावल रोटी सब्ज़ी रायता वगैरह। तो it depends कि किस हिसाब से आपका काम चल रहा है, किस हिसाब से टाइम मैनेजमेंट हो रहा है। ज़्यादा टाइम है तो ज़्यादा चीज़ें बन जाती हैं, है ना। तो यहाँ पे मैं प्याज कट कर रही हूँ, आज बहुत दिन बाद मैं प्याज का तड़का, लहसुन का तड़का लगा रही हूँ, because प्रसाद मेरा भोग लगता है ना लड्डू गोपाल को, तो हाई मैं हाँ बहुत ज़्यादा इग्नोर करती हूँ। बट ये जैसे कि कोई चीज़ें होती हैं जिसमें आप अलग से निकाल सकते हो, लाइक दाल है, दाल अब अभी मैं निकाल दूँगी अलग से लड्डू गोपाल के लिए, और फिर तड़का लग सकता है। कोई कोई सब्जियाँ होती हैं आप अलग से नहीं निकाल सकते हो, तो मैं उसमें प्याज लहसुन डालती नहीं हूँ। सो इसमें मैंने सरसों का तेल डाला है, राई जीरा मिर्ची डाल दी, लहसुन डाल दी एंड हींग, और बस प्याज डाल दी। अब इसको फ्राई कर लेंगे अच्छे से। दाल चावल भी काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। ये अरहर की दाल है, हालांकि मैं टमाटर डालना भूल गई आज इसमें <laughs> क्योंकि मैं टमाटर ऑलरेडी इसमें कट करके डालती हूँ तब प्रेशर कुकर करती हूँ, बट मैं भूल गई, ऊपर से नहीं डालती मैं, तो कोई बात नहीं, तब भी अच्छी बनी थी दाल, बहुत टेस्टी बनी थी। और देखिए मैंने कटोरी में निकाल रही हूँ ऑलरेडी, अब मैं इसमें तड़का लगा दूँगी। और फिर दोपहर का लंच आज यही है, तो that means रात में थोड़ा सा हैवी बनेगा, पराठा, पनीर, पनीर जो बनाया है वो, सब्ज़ी एंड रायता वगैरह कुछ बनेगा। सो ओके गाइस, सो अब ब्लॉग को इधर ही एंड कर रही हूँ। कैसा लगा ज़रूर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, अगस्त्य फैमिली ब्लॉग्स को। मिलती हूँ कल। Share this video, bye bye, take care.